हाँ, लास्ट वीडियो में हमने देखा कि केमिकल रिएक्शंस की क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। अब हम देख रहे हैं कि केमिकल रिएक्शंस को इक्वेशन की फॉर्म में किस तरह से लिखा जाता है। केमिकल रिएक्शंस में हमने अभी पढ़ा था कि जो सब्सटेंस रिएक्ट करते हैं वो क्या कहलाते हैं, रिएक्टेंट्स कहलाते हैं। और उन सब्सटेंस की रिएक्ट करने से जो नया सब्सटेंस प्रोड्यूस होता है, नया सब्सटेंस बनता है, न्यू सब्सटेंस प्रोड्यूस होता है, वो कहलाता है प्रोडक्ट। तो इस तरह से रिएक्टेंट को हमेशा हम लेफ्ट साइड पर लिखते हैं, लेफ्ट हैंड साइड पर लिखते हैं, और जो प्रोडक्ट बनते हैं उनको हम राइट हैंड साइड पर लिखते हैं। और अगर रिएक्टेंट एक से ज्यादा है या इसी तरह से प्रोडक्ट भी एक से ज्यादा है तो उनके बीच में हम प्लस का साइन लगा देते हैं। रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच में हम एरो का साइन लगाते हैं, एरो या इस तरह से इक्वल टू का फॉर्म साइन लगाते हैं। और एरो का जो डायरेक्शन होता है हमेशा रिएक्टेंट से प्रोडक्ट की तरफ होता है, जो ये शो करता है कि रिएक्टेंट से प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो रहा है। तो इस तरह से आ, सबसे पहले हम आ, जो रिएक्शन है उसको वर्ड फॉर्म में लिखना सीखते हैं कि वर्ड फॉर्म में जैसे ये रिएक्शन है, ये वर्ड इक्वेशन है। वर्ड इक्वेशन यानी मैग्नीशियम है प्लस ऑक्सीजन, मैग्नीशियम ने ऑक्सीजन से रिएक्ट किया तो ये रिएक्टेंट है और इनसे मैग्नीशियम ऑक्साइड का फॉर्मेशन हो रहा है। जो अभी हमने रिएक्शन पढ़ी थी मैग्नीशियम रिबन वाली, ये वही है। तो ये है वर्ड इक्वेशन। वर्ड इक्वेशन को हम सिंबल फॉर्म में किस तरह से लिखते हैं वो हम देखेंगे। तो सब यहाँ पर ये देखिए, ये सिंबल फॉर्म में इस तरह से लिखते हैं कि इनके जो सिंबल्स हैं, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम क्योंकि मेटल है तो मेटल हमेशा किसी भी केमिकल रिएक्शन में एटॉमिक फॉर्म में पार्टिसिपेट करती है, इसलिए हम Mg2 नहीं लिखेंगे, हमेशा Mg लिखेंगे। और ऑक्सीजन जितनी भी गैसेज हैं वो केमिकल रिएक्शन में मॉलिक्यूलर फॉर्म में पार्टिसिपेट करती हैं, तो इसलिए हमने ऑक्सीजन गैस है तो O2 लिखा है। तो मैग्नीशियम और O2 यानी ऑक्सीजन गैस से जब रिएक्ट करती है तो बनता है मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो ये सिंबल की फॉर्म में हमने Chemical Equation लिखी है। तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि केमिकल जो इक्वेशन हमने लिखी है वो बैलेंस्ड है या अनबैलेंस्ड है। अगर दोनों तरफ जो सब्सटेंस है उनके एटॉमिक नंबर सेम है, सिमिलर है, इक्वल है, तो वो बैलेंस इक्वेशन कहलाएगी। अगर इक्वल नहीं है तो वो अनबैलेंस इक्वेशन कहलाती है। अगर हमने, अगर आपको याद हो तो नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा है law of conservation of mass, जो कि ये बताता है, नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा था law of conservation of mass, जो बताता है कि No sorry mass can neither be created nor destroyed यानी मास को न तो क्रिएट किया जा सकता है, नहीं डिस्ट्रॉय किया जा सकता है किसी भी Chemical Equation में। यानी कि केमिकल रिएक्शन से पहले और केमिकल रिएक्शन के बाद हमेशा जो एलिमेंट्स हैं उनका एटॉमिक नंबर सेम रहता है। उनका सब्सटेंस चेंज हो सकता है, केमिकल फॉर्मूला चेंज हो सकता है, लेकिन उनके एटॉमिक नंबर में कोई चेंज नहीं आता है। तो अब हम देखेंगे, ये जैसे ये ये इक्वेशन है जिंक और हाइड्रोजन सल्फेट यानी सल्फ्यूरिक एसिड। अभी हमने ये एक्टिविटी देखी थी कि जिंक ग्रेन्यूल्स में सल्फ्यूरिक एसिड डाला था तो बना था जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन गैस इसमें इवॉल्व होती है। तो इसको हमने सिंबल फॉर्म में, Chemical Equation की फॉर्म में हमने लिखा है। ये इसका वर्ड फॉर्म है, वर्ड इक्वेशन है और ये इसकी Chemical Equation है। और Chemical Equation में यहाँ पर आप देखिए कि इन Chemical Equation लिखने के लिए हम यहाँ पर मॉलिक्यूलर फॉर्मूले फॉर्मूले का यूज करते हैं। तो ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूले बनाना आपने नाइन्थ क्लास में ही सीख लिया था। अब हम देखेंगे कि ये रिएक्शन बैलेंस्ड है या अनबैलेंस्ड। इसके लिए हम सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड पर जो एलिमेंट्स हैं उनका एटॉमिक नंबर लिख लेंगे और राइट साइड पर जो जो रिएक्ट एलिमेंट्स हैं उनका एटॉमिक नंबर लिखते हैं। यहाँ पर जिंक वन है और यहाँ पर भी जिंक के एटम वन है। हाइड्रोजन यहाँ पर टू और यहाँ पर भी टू है, टू टू। इसी तरह से सल्फर, सल्फर वन है, यहाँ पर भी वन है, वन वन। ऑक्सीजन के फोर एटम है और यहाँ पर भी फोर है, फोर फोर। इसका मतलब ये इक्वेशन कैसी है, बैलेंस्ड है। इसी तरह से ये दूसरी रिएक्शन आप देखिए, ये रिएक्शन आप देखिए, आयरन, आयरन का नंबर है यहाँ पर वन और यहाँ कितना है थ्री। इसी तरह से हाइड्रोजन का यहाँ नंबर है टू, यहाँ भी है टू, ऑक्सीजन का नंबर यहाँ वन है और यहाँ ऑक्सीजन का नंबर है फोर। इसका मतलब कि ये रिएक्शन बैलेंस्ड नहीं है, इसे हम कहेंगे अनबैलेंस्ड रिएक्शन। तो हम देखेंगे कि अनबैलेंस्ड रिएक्शन को बैलेंस कैसे किया जाता है, क्योंकि सभी इक्वेशन जब हम लिखते हैं तो सबसे पहले उनको बैलेंस करना होता है। पहले हम उनको, ये स्केलेटन रिएक्शन कहलाएगी, स्केलेटन फॉर्म में लिखते हैं, उसके बाद उसको हम बैलेंस करते हैं।